कि नमस्कार दोस्तों मैं अजय कौशिक आपका ब्लड टेस्ट एक्सपर्ट शीतल चाय डाइगनॉस्टिक से दोस्तों आज हम बात करेंगे एक बहुत ही गोल्ड स्टेंडर्ड टेस्ट के लिए शुगर के लिए जिसको को HBA1C कहते हैं HBA1C मतलब ब्लाइकेटेड हुमोगलोबिन लेवल अब शुगर का नाम आते हैं हमारे मन में प्रशन आ जाते हैं कि क्या होता है यह कैसे किया जाता है क्यों किया जाता है इसकी रिपोर्ट को कैसे पढ़ते हैं तो आज इस वीडियो में हम आपके सारे प्रशनों के जवाब इसमें देंगे तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि HBA1C टेस्ट करवाना किसको चाहिए कि HBA1C टेस्ट हमारे को करवाना चाहिए अगर हमारा वजनजाता है हम और है हमारा ब्लेट प्रेशर ज़्यादा रहता है हम् हाई पर्टेंसिव हैं कि हमारे फैंबली हिस्ट्री और हमारे धाधर वन भड़ न्वाली को किसी को भी ह्रेधर है तो हमारे को HBA1C test कराना चाहिए हमारे को hurt problem है हमारे को pregnancy है तब भी हमारे को test कराना चाहिए इसके अलावा अगर हमारे को ज्यादा प्यास लग रही है या ज्यादा पिशाब आ रहा है या थकान वह को ज्यादा हो रही है तो यह शुगर के लक्षण हो सकते हैं और हमारे को HBA1C कराना चाहिए अब हम देखें कि होता क्या है हमारे श्रीर में हुमग्लोबिन जो HB होता है वो हमारे शरीर को oxygen supply करता है जब हमारे को शुगर level बढ़ जाता या diabetes हमारी बढ़ जाती है तो क्या होता है कि जो हमारा शुगर है वह हमोग्लोबिन के साथ HB के साथ अटेच हो जाता है और वो ग्लाइकेटेड हुमोगलोबिन बन जाता है तो यह चेक करने के लिए कि हमारे शरीर में कितनी शुगर ने हुमोगलोबिन के साथ अटेच्मेंट कर ली है उसकी परसंटेज देखने के लिए यह हम गोल्ड स्टेंडर टेस्ट एच्बी एवन सी कर पता चलता है हमारा कि हमारे शरीर में कितनी परसंट ग्लुकोज ने एच्बी के साथ अटेच्मेंट कर ली है यह जुड़ गया है जैसे हम शुगर करते हैं फास्टिंग करते हैं खाली पेट का हमारा टेस्ट पता चल जाता है कि हमारे को कितनी शुगर है उस टाइम पे ख करते हैं उसमें यह पता चलता है कि नाश्ता करने के बाद या खाना खाने के बाद हमारा कितना ग्लुकोस लेवल है उसी तरह से ग्लाइक केटेड एच भी जिसको बोलते हैं एच भी एवन सी उसमें यह पता चलता है कि हमारा तीन महीने में का कंट्रोल कैसा है कितना जो है ए हो भी है यह बिल्कुल एकुरेट होता है दूसरा एक एडवांटेज यह है कि यह टेस्ट हमारे को किसी भी टाइम करवा सकते हैं खाली पेट भी करवा सकते हैं अब हम इसके बारे में पता करेंगे कि इसकी रिपोर्ट हम कैसे पढ़ते हैं अगर हमहरा एच्भी एवन सी की चालेवल परसंटेज है तो इसका मतलब हमारा नामल है और हम नांग्ट्रों घाया चासाथी बीच में नांग् SAM प्रेकों सकती है अगर हमारा है एच्पीएवन सी लेवल 6.9 से ज़ादा है तो हम डाबिटिक पेशेंट्स हैं उसी तरह से अगर हमारी जो वैल्यूज है एच्पीएवन सी की वह 9 से ज्यादा आ रही हैं तो इसका मतलब हम बिल्कुल पूर कंट्रोल कर रहे हैं डाबिटीज का जो हम क्यातर की देवाई नहीं करेंडै यह हम उन्ण डाबिटीशन में सब सकता है तो हमारी को म法 कतर को हम एक दोइयां डाबिट söन्य को दे समयां कु关बुर को देन garden कंट्रोल घाना और बैक्रेंकर भांव अब यह टेस्ट कराना किसको है पहले जो पेशिंट चाहते हैं कि हम यह देखें कि हमारे को डाइबटीज हुआ है या नहीं हुआ है उनको यह टेस्ट कराना चाहिए मतलब कि suspected diabetic patient दूसरा जिनको diabetes होने का खत्रा है जिनकी family history है उनको regularly ये test करवाना चाहिए और तीसरा जो patient already diabetic है उनको तो ये test regularly कराना चाहिए हर तीन महिने में और उनको पता रहे कि उनका diabetes control कैसा चल रहा है और उनको dose titration कैसे करने है regular doctor के पास जाने से पहले हमारे को ये test कराना चाहिए ये gold standard test है और ये test बहुत ही जरूरी है diabetic patients के लिए हम शीतल चाह डागनॉस्टिक पर हमारी वेबसाइट पर विजेट कर सकते हैं www.bloodtestdeli.com पर या आप हमारे सेंटर पर भी आ सकते हैं और अपनी HBA1C की जांच करा सकते हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें थैंक यू